तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे Samas ke Bhed। तो आपको याद होगा कि पहले हम लोग Samas पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर से एक बार मैं रिवाइज कराऊंगी कि Samas किसे कहते हैं। दो या दो से अधिक शब्दों के पारस्परिक संयोग से बने हुए नए तथा सार्थक, सार्थक मतलब मीनिंगफुल पदों को Samas कहते हैं। पद मीन्स शब्द, जैसे लाभ हानि, यथा शक्ति, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं Samas वह शब्द रचना है जिससे दो या दो से अधिक सार्थक, सार्थक मतलब फिर से कहूंगी मीनिंगफुल शब्द मिलकर एक नया सार्थक मतलब एक नया मीनिंगफुल शब्द बनाते हैं, उसे Samas कहते हैं। जैसे आ, राजा का पुत्र अगर है तो राजपुत्र, एक शब्द बना जिसको कहेंगे हम राजपुत्र। राष्ट्र का पिता तो क्या शब्द बना? राष्ट्रपिता। तो आपके पास ऐसे पहले बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं आपके कॉपी में, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं तो हम यह देखते हैं Samas में कई लम, आ, कोई लंबा सा वाक्य अगर हो, उसको उसका छोटा रूप लेकर एक नया शब्द का निर्माण करता है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कंप्यूटर में बहुत सारे फाइल्स है, उसको कंप्रेस करके एक छोटा रूप दे दे, उसी को उसी जैसा कुछ Samas भी है। जैसे ऊपर में हमने एग्जाम्पल दिया राजा का पिता, एक बहुत बड़ा सा ये वाक्य है और इसका एक छोटा रूप है राष्ट्रपिता। तो जब दो शब्द शब्द से तीसरा शब्द का निर्माण होता है तो पहला शब्द है उसको पूर्व पद और दूसरा जो पद है उसको उत्तर पद कहते हैं। तो जो नया शब्द बना Samas में, जो नया शब्द बना, अगर किसी चीज को हम कंप्रेस करते हैं और जो नया शब्द बना तो वो दो के मिलन से बना, तो पहला जो पद हुआ उसको पूर्व पद कहते हैं और दूसरा जो हुआ उसको उत्तर पद कहते हैं। ये मैं आपको इसलिए समझा मैं बता रही हूँ क्योंकि आगे इसका भेद जो मैं समझाऊंगी उसमें आपको इसकी काफी जरूरत होगी। जैसे पहला पद हुआ राज और दूसरा हुआ पुत्र, तो दोनों मिलकर हो गया राजपुत्र, ठीक है। ऐसे आप समझ सकते हैं। तो आइए जानते हैं Samas के कितने भेद होते हैं। Samas के छह भेद होते हैं और हम एक एक करके सबको समझेंगे, लेकिन पहले उसका नाम जान लेते हैं।
पहला है अव्ययीभाव समास, दूसरा है तत्पुरुष समास, तीसरा है कर्मधारय समास, चौथा है द्विगु समास, फिर द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। तो ये छह प्रकार के समास हैं और हम एक एक करके सबको समझेंगे। तो बच्चों, पहले हम समझेंगे अव्ययी भाव समास। ये कौन सा समास है, इसको हम समझते हैं। तो इस समास का जो पूर्व पद होता है वह अविकारी होता है। अब हम समझेंगे कि अविकारी क्या होता है, ठीक है। तो अविकारी शब्द ये वो शब्द होता है जिसका लिंग, वचन, काल जैसे व्याकरण के जो कई नियम होते हैं उस पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इसका पूर्व पद हमेशा छोटा होता है। ये विभिन्न शब्दों से पहले लगकर एक नए शब्द का निर्माण करता है। तो बच्चों, ऐसे अगर समझ में नहीं आए तो मैं कुछ एग्जाम्पल दूंगी और इस एग्जाम्पल के जरिए हम समझने की कोशिश करेंगे कि अव्ययीभाव समास क्या होता है। बस आप इसको समझने के लिए इतना जान लें कि अगर इसका जो भी ये शब्द बनता है उसका अगर हम विग्रह करें, उसको अगर हम तोड़ें, तो इसका जो पहला पद होगा वह दूसरे पद से हमेशा छोटा रहता है। यह मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको इस अव्ययी भाव का और समा और जो भी जितने इसके और भी प्रकार है उससे इसको आप अलग समझ सके, ठीक है, मतलब फर्क समझ सके, ठीक है। तो आइए कुछ एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि जैसे यथा, प्रति, नी, बे, अन, आ, ये सब क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। ये किसी शब्द के पहले लगकर उसको उसका मीनिंग चेंज कर देते हैं और एक नया शब्द का निर्माण करते हैं। जैसे यथा लगने के बाद हो गया यथा शक्ति, तो इसका मतलब हुआ शक्ति के अनुसार। यथा जो है उस वो अकेले उसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो शक्ति के साथ अगर लग गया तो क्या हो गया, यथाशक्ति, और वह एक मीनिंगफुल वर्ड बन गया, उसको कहेंगे शक्ति के अनुसार।
उसी तरह और भी हम देखेंगे प्रति। प्रति अप, अपने आप में कोई मीनिंगफुल शब्द नहीं है, बट अगर वो दिन के साथ लग जाए तो वो हो गया प्रतिदिन, और उसका मतलब होता है हर दिन, रोज रोज दिन। उसी प्रकार नी लगकर, नी अगर डर के साथ लगे तो वो हो जाएगा निडर, मतलब बिना डर के, उसका मतलब है बिना डर के। और भी एग्जाम्पल कुछ लेते हैं। शक, अगर शक में के आगे बे लग गया तो वो होगा शक के बिना। तो ये क्या है, इसका जो पहला पद हुआ वो प्रति और दूसरा पद हुआ दिन। तो ये जो नया शब्द निर्माण हुआ प्रतिदिन, तो बिना दिन लगे प्रति का कोई मीनिंग नहीं है, लेकिन वही अगर दिन के साथ लग गया तो वो हो गया प्रतिदिन, एक नए शब्द का निर्माण हो गया जिसका कोई सार्थक अर्थ है, मतलब एक मीनिंगफुल वर्ड बन गया है। ठीक है, तो इसको पहचानने के लिए हमेशा आप याद रखना कि आ, कोई भी शब्द के पहले उपसर्ग जैसे होता है, आ, किसी शब्द के पहले लगकर आ, किसी शब्द का मतलब चेंज कर दे तो वो हो गया अव्ययी भाव समास। ठीक है, उसी तरह आगे और भी एग्जाम्पल है, बे लगकर बेकाम, और इसका मतलब हुआ बिना काम का। उसी तरह मतलब में बे लग जाए तो बिना मतलब, बे मतलब। वैसे ही जीवन में आ लग जाए तो हो जाएगा जीवन, आजीवन, जिसका मतलब है जीवन भर। तो बच्चों ये सारे एग्जाम्पल आप याद करके रखना, क्योंकि आपको अव्ययीभाव समास के ये सारे एग्जाम्पल मैंने लिखा दिए हैं। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं दूसरे समास की ओर। दूसरा जो है भेद, सॉरी प्रकार, वो है तत्पुरुष समास। ठीक है, वह है तत्पुरुष समास। तो इस समास को जानने के लिए हम देखेंगे कि ये जो तत्पुरुष समास है वे उसमें पूर्व पद विशेषण होता है और उत्तर पद जो है वो पद की विशेषता बताता है, यानी इसका उत्तर पद प्रधान होता है, मुख्य होता है। और इसमें समास विग्रह अगर करें, अगर हम शब्द को तोड़ें तो विग्रह करने पे का, को, में, से, की दो पदों के बीच में देखने को मिलता है। अब बच्चों इसको हम समझेंगे एग्जाम्पल के द्वारा, ठीक है ना। जैसे स्नान गृह, यह एक शब्द है, इसका अगर हम आ, मतलब देखें तो है स्नान का गृह, ठीक है।
तो वही है स्नान को विग्रह किया और गृह स्नान और गृह दोनों को अगर हम तोड़ते हैं तो क्या निकलता है? स्नान का गृह। तो पहचानने के लिए आप तत्पुरुष समास पहचानने के लिए अगर आपको आ, कोई वर्ड मिले तो उसमें आप देखना कि उसको तोड़ते समय उसमें का को आ, से में इन सब तरह का चिन्ह बीच में दो दो पदों के बीच आपको मिलेगा। तो इससे आपको आसानी होगी पहचानने के लिए कि यह तत्पुरुष समास है। आइए इसका और कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे आ, कि गगन चुंबी तो गगन को चूमने वाला ठीक है? तो इसमें को आ गया इसका मतलब ये तत्पुरुष समास है। उसी तरह कन्या दान तो कन्या का दान इसमें कन्या आ, आ, किसकी दान? तो कन्या की दान तो दान की विशेषता बता रहा है यहाँ पे ठीक है? उसी तरह जेब को काटने वाला जेब कतरा तो कतरा कौन सा है? वह जेब काटने वाला है। उसी तरह भूख मरा, ठीक है? तो भूख से मरा हुआ, ठीक है? रसोई घर तो किस चीज के लिए घर? रसोई के लिए घर, ठीक है? तो इस तरह से इसमें आप देखेंगे कि जब आप किसी वर्ड को विग्रह करेंगे, तोड़ेंगे तो उसमें को, का, से और आगे अगर हम देखें कुछ एग्जाम्पल तो है वनवास, वन में वास आ, करने वाला, ठीक है ना? आ, तो इसमें में आ रहा है, ठीक है। उसी तरह गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, तो इस तरह से हम जानेंगे कि यह तत्पुरुष समास है।